हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चनल वीना स्क्रियेशन में मैं हूँ वीना और आज मैं आपके साथ सेर करने जा रहे हूँ एक भूली बिस्री रेसिपी जो दादी नानी की रेसिपी है ये बच्चों से लेकर बड़ों को बहुत ही पसंद आएगी तो आज हम बनाएंगे बाजरी के चमचमिया जो बहुत ही इंस्टंट बन जाते हैं इससे बनाने में बिल्कूल भी टाइम नहीं लगता है और घर में विलते हैं इंग्रीडियन में इससे ये बनकर रेडी हो जाता है तो इस वेंडर की सीजन में आप जरूर से ये रेसेपी बना कर जरूर से ट्राइ किजिए का आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो के ओर बढ़ते हैं तो बाजरी के चमचमिया बनाने के लिए मैंने आपर एक बाउल ले लिया है उसमें हम एक कप जितनी मेथी एड़ करेंगे तो ये हरी वाली मेथी है जिसे मैंने बारिक कट कर लिया है तो इसे मैंने एड़ कर दिया है बाउल में उसके बाद हम यह आपर लेंगे हाफ कप जितना धनिया तो धन्या को भी मैंने अच्छे से धोकर उसको मैंने बारिक कट कर लिया है उसके बाद हम यहाँ पर एड़ करेंगे हरा लेसुन तो हरा लेसुन मैंने यहाँ पर करीबन वन थड़ कब जितना लिया है अभी winter की season है तो हरा lesson market में आसानी से मिल जाता है तो उसका आपको white वाला और हरा वाला part दोनों ही आपको यहाँ पर add करना है इससे बहुत ही अच्छा taste आएगा उसके बाद हम यहाँ पर add करेंगे अद्रक और हरी मिर्च का पेट्स तो तीन हरी मिर्च और एक छोटा टुगड़ा मैंने अद्रक का ले लिया है जिसे मैंने roughly कूट लिया है अब हम यहाँ पर ले लेना है बाजरे का आटा तो बाजरे का आटा मैंने एक कब जितना लिया है नाप में सारे description box में लिखती हूँ अगर आपको कभी समझ नहीं आता हो तो आप मेरे description box में जाकर चेक कर सकते हैं तो इन सारी चीजों को हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे उसके बाद हम यहाँ पर एड़ करेंगे खटा दही तो वन थर्ड कप जितना मैंने यहाँ पर खटा दही लिया है इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है अगर आपके पास दही नहीं हो तो आप छास भी एड़ कर सकते हैं स्वादनु सारी इसमें हम नमक एड़ कर देंगे और इसमें एड़ करेंगे जीरा तो फ़ीजों मैंने यहाँ पर जीरा ले लिया है उसे हम थोड़ा सा क्रस्ट करके डालेंगे इस तरीके से इसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे करीबन एक टेबल स्पून जितना तिल इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है जरू से एड़ कीजिएगा अब हम इसमें एड़ करेंगे कुकिंग सोडा तो मैंने यहां पर करीबन हाफ की स्पून जितना कुकिंग सोडा ले लिया है आप यहां पर एक चोथाई टी स्पून जितना भी एड़ कर सकते हैं वो आपकी कॉंटेटी पे डिबेंड है थोड़ी अपर पानी remember her अपकी साफ़ी यहां पर ले लिया है अब मैंने यहां पर होड़ा थोड़ा पानी एड़ करते जाना है और इसे अच्छी तरीके से मिक्सकरते जाना है मैं कितना पानी यूज और पर यूजकिंग स्वाइन से अब आपको तो यहां पर हमें थोड़े से पानी की और जरुरत है तो थोड़े सा पानी मैं यहां पर और एड़ कर दूँगी और इसे मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी तो इसी तरीके से हमें इसका बैटर बनाना है तो और मुझे यहाँ पर पानी की ज़रुरत है तो एक कप मैंने और यहाँ पर पानी ले लिया है तो करीबा निसमें डेट कब जितना पानी लगा है आपकी कॉंटेटी ज़्यादा है तो आपको यहाँ पर थोड़े से ज़्यादा पानी की ज़रुरत पड़ेगी मैं आपको बैटर की कंसिस्टेंसी पता देती हूँ बस उसी तरीके का आपको यहाँ पर बैटर रेडी करना है आप देख सकते हैं फ्रेंस जैसा की हम बेशन का चिला बनाते हैं उसी तरीके का बैटर आपको यहाँ पर रेडी करना है तो चलिए फ्रेंस अब बनाते हैं चमचमिया तो यहाँ पर चमचमिय बनाने के लिए मैंने यहाँ पर नॉन्स्टिक पेन ले लिया है अगर आपके पास रोटी का तवा है तो आप वो भी ले सकते हैं इस पर भी आसानी से यह चमचमिय बनकर रेडी हो जाएंगे तो मैंने थोड़ा सा तेल एड़ कर दिया है और उसके उपर मैंने थोड़े से तिल एड़ कर दिये हैं ताकि ये दिखने में भी बहुत ही सुन्दर लगे तो अब हम यहाँ पर बैटर को डालते जाएंगे तो दो टेबल स्पून जितना मैंने यहाँ पर बैटर को एड़ किया है और उसे हमें एकदम से पतला पतला फैलाना है ध्यान रहे दोस्तों कि हमें आपर इसे एकदम मोटा नहीं फैलाना है अगर आप मोटा फैलाएंगे तो वो अंदर से कच्चा रह जाएगा उसका टेस्ट आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा तो यहाँ पर आपको एकदम से पतला पतला बैटर को फैलाना है और जिस सेप में भी आप यहाँ पर चमचमिया बनाना चाहते हैं अपने हिसाब से वो सेप दे सकते हैं तो मैंने आपर इसे राउंड सेप में बनाया है तो इसे हम एकदम slow flame पे ही पकाएंगे ध्यान रहे कि हमें आपर high flame पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है ये जल जाएगा तो इसे हम नीचे की और से पलट देंगे तो इसे पलटाने में भी बहुत ही सावधानी रखनी है एकदम नीचे से पक जाए उसके बादी हमें spatula एड़ करके उसको पलट देना है इस तरीके से तो आप देख सकते हैं ये कितने सुंदर लग रहे हैं उपर से भी थोड़े बहुत हमें तिल एड़ कर देने हैं ताकि ये बहुत ही दिखने में भी सुंदर लगे और तिल का टेस्ट जो है वो बहुत ही चमचमया में मज़ेदार आता है तो जरू से एड़ कीजिएगा तो इसे हम नीचे की और भी अच्छे से पका लेंगे तो आप देख सकते हैं ये कितने क्यूट लग रहे हैं और खाने में भी ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं खासकर बच्चों को ये बहुत ही पसंद आएंगे और बड़ों को भी ही पसंद आएंगे तो ये रेसिपी एक बार इस विंटर में जहरू से ट्राय कीजिएगा तो फ्रेंज इसे हमें एकदम से पलट पलट के उपर से दबा दबा के हमें इसे अच्छे से पका लेना है तो आप देख सकते हैं मैंने इसका एकदम से golden brown color होने तक इसे मैंने पकाया है तो इससे हम बाहर निकाल लेंगे और दूसरे भी इसी तरीके से हम चम-चमिया बनाएंगे आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है यह तो इसे हम एक डीस में निकाल लेंगे अगर वीडियो जहरा सा भी पसंद आता हो नो तो प्लीस वीडियो को एक लाइक ज़रू से कर दीजिएगा तो दूसरे भी हम इसी तरीके से चम-चमिया बना लेंगे पहले हम तबे पे ओईल डाल देंगे अगर आपको यहाँ पर तीलेड नहीं करने हो तो आप यहाँ पर स्किप कर सकते हैं तो इसी तरीके से हमें सारे चम-चमिया रेडी कर लेने हैं तो फ्रेंज ये बहुत ही इंस्टंट रेसिपी है, ये जल्दी ही बन जाते हैं, आप इसे सुबा नास्ते में बना सकते हैं, सामके नास्ते में बना सकते हैं, बच्चों को टिफिन बॉक्स में इसे दे सकते हैं, इसे आप सोस के साथ खा सकते हैं, हरी चटनी के साथ खा सकते लेस्टून की चटनी के साथ खा सकते हैं बहुत ही ये मज़ेदार लगते हैं तो बाजरी के चम-चमिया बनकर बिल्कुल रेडी हैं तो फ्रेंज कैसा लगा है मेरा आज क्या वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करका जरू से बताईएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा मैं फिर मिलूंगी ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ ऐसे ही एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई थैंक्स पर वाचिंग